सबजी वालों को बोल दिया गया कि आप लोग दुकान मत लगाए रंग रोगन में कितनी खर्च हुए नहीं आना है तो पहले से बता दिया जाना चाहिए ये अच्छा संदेश नहीं जाता है नमस्कार न्यूजविंग में आपका स्वागत है मैं हूर अफी समी हमारे साथ मौझूद है सांसाद महुआ माजी जी मैं जिस तरह से भवे आयोजन हुआ कई योशनाओं को सवगात दिया गया विपक्च के कोई लोग नहीं आए राजपाल ने भी भाहिशकार किया जाना क् राज्य का अपना कारेक्राम है किसी का कोई व्यक्ति rend नहीं है नहीं की कोई पाटि विश्न का कारेक्राम है और इसमें सब की भागेदारी होनी चाहिए ति यूंकि जनता के लिए इतनी सारी योजनां का का कि घोशना हुई है यूर इसमें तो सबको साहिए total तक जाड़करन में किसी ने उनलोगों के बारे में नहीं सोचा था जिन जिनके बारे मानिय मुख्यमान्थविजी ने अपनी पूरिये महागडबन्धन के साथ सोचा, और आप देखिए कि हमारे भगवान विर्सा मुंडा ने अंग्रेजों के खिलाब उल्गुलान किया था और आज हमारे मानिय मुख्या मंत्री जी ने एक तरह से देखा जाए तो उसी तरह का काम किया है क्योंकि अंग्रेज यहां पर अत्याचार करते थे उनसे तमाम लोग परिशान थे इसके लिए उन्होंने आंदोलर किया आज यहां पर इतने सालों से हमारी जो महिलाए हैं जो बैने हैं नाबालिक लड़किया हैं उनको जो दलाल टाइप के लोग होते हैं ट्राफिकर्स होते हैं तो उससे राज्यों मेले जाकर उनको बेचते थे आर्थिक मानसिक शारिडिक शोषन करते थे उनको आगे कभी कोई इस तरह से उन पर अत्यचार ना करें इसके लिए मानने मुख्यमंत्री जी ने आपने कि पहले से सारा आयोजन है तमाम सरकारी अधिकारी इसमें लगे हुए हैं और इतने दीनों से यहां की जनता भी कई बार परिशान हो जाते हैं क्योंकि सबजी वालों को बोल दिया गया कि आप लोग दुकान मत लगाए रंग रोगन में कितने खर्च हुए सजाया गया मान जो अतीत्थी आने वाले थे उंके लिए लेकिन उसके बार अंतिम समय में अगर नहीं आना है तो पहले से बता दिया जाना चाहियए यह अच्छा संदेश नहीं जाता है ना तो देश में ना राजbey में यह कहना है राजसाबंसान साथ महवा माजी जी का हम जानेंगा और ही शत्ता पक्ष के लोगों से किस बाबत क्या कुछ कहना है उनका सहीयोगी धर्मेंदर के साथ रफी समी नियूज्विंग राची तफकॉन । एक्स्टी शिक्स हंडर्ड एच सी आर टी एम्टी रिवा अब इंडिया बनेगा एक्स्ट्राट